दोस्तों, अगर आपको भी सीआईडी शो देखना पसंद है और आप सीआईडी के इंस्पेक्टर दया और acp pradyuman यानी कि shivaji satam को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे acp pradyuman और इंस्पेक्टर दया के बीच होने वाले झगड़े के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी न्यूज़ लेकर मैं आया हूँ आप लोगों के लिए, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, और साथ में जो बेल आइकन यानी कि जो नीचे घंटी का बटन है उसको भी ज़रूर दबा लीजिए। दोस्तों, सीआईडी से रिलेटेड सारी जानकारी के लिए आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे अपना Instagram अकाउंट का लिंक दे दिया है, आप वहां पे जाके क्लिक करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर बात करें सीआईडी के आने वाले सीजन यानी कि सीजन टू के बारे में, तो सीजन टू में acp pradyuman और इंस्पेक्टर दया के बीच होने वाला है भयंकर झगड़ा। जी हाँ दोस्तों, ये झगड़ा आपको देखने को मिलेगा सीआईडी के सीजन टू के आने वाले पांचवें या फिर छठे एपिसोड में, जहां पे इंस्पेक्टर दया जो है वो acp pradyuman को कातिल बोल देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा सीआईडी की टीम जो है वो सबूतों पर गुनाहगार को पकड़ती है, जिसके खिलाफ सबूत होता है उसी को गुनाहगार माना जाता है और उसी को जेल के पीछे पहुंचाया जाता है। तो इस बार कहानी में कुछ ऐसा होने वाला है कि acp pradyuman के खिलाफ इंस्पेक्टर दया को कुछ ज़रूरी और महत्वपूर्ण सबूत मिलने वाले हैं, जिससे ये लगता है इंस्पेक्टर दया को कि acp pradyuman ने अपने ही घर में किसी का खून कर दिया है। तो दोस्तों, वो सबूत को साथ लेकर जो सीआईडी के इंस्पेक्टर दया है वो सीआईडी के ब्यूरो पहुंचते हैं और acp pradyuman को गिरफ्तार करने की बात करते हैं। तो वहीं पे दोस्तों जो इंस्पेक्टर अभिजीत है और बाकी के सीआईडी के टीम मेंबर्स इंस्पेक्टर दया को रोकते हैं, लेकिन acp pradyuman कहते हैं कि दया को अपनी ड्यूटी निभाने दीजिए, निभाने दो और उसको मुझे गिरफ्तार करने दो। तो यही कुछ होने वाला है सीआईडी के ब्यूरो में, और आखिर में क्या होता है वो जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा ये सीआईडी का स्पेशल एपिसोड, जिसमें acp pradyuman के ऊपर कत्ल का इल्जाम लगता है और आखिर में acp pradyuman गुनाहगार साबित होते हैं या फिर नहीं, acp pradyuman जेल जाते हैं या फिर नहीं, ये जानने के लिए आपको ये एपिसोड देखना पड़ेगा। तो दोस्तों, आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप इस एपिसोड को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं और सीआईडी को देखे हुए आपको कितने साल हो चुका है, मतलब कितने सालों से आप सीआईडी को देख रहे हैं और इस लॉकडाउन में आप सीआईडी कितना समय देख रहे हैं घर पर एक दिन में। अब ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मुझे आप सबके कमेंट का बेसब्री से इंतजार है। मैं मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।